नमस्कार दोस्टो मैं सुझे कुमार और आपके अपने चैनल सुझे फेंटसी में आपका स्वागत है तो दोस्तो आज हम लोग भात करने वाले हैं यहां पें इंगलाइंड ओमेन और न्यूजिलाइंड ओमेन के बीच में जो मुकाबला खेला जाना न और कितना मुकाबला वहिए 3020 होने वाला है और वहां से किसको उठाई करना है किसको नहीं करना है साद़ कुछ इस वीडियो में आपकेने वाले हैं त्हीं कि इतने दिलिए के जाने वाली है सब्सक्राइब को पता चले तो किस ग्राउंड होने वाला सब्सक्राइब यहां पर पेसर को तुरह ज्यादा मदद मिलता है वेदर रिपोटेक्डम के लिए कोई बाद इसके संभाबना नहीं है अब यहां पर लास्ट के कुछ मैचेस खेले गया थे ना सब्सक्राइब को आपर 5 इनिंग तो पेसर और साथ विए यहां पर आप देख चुके हो समझ चुके हो और फर्स्ट इनिंग्स में आठ लिए गीरा है तो एक चीज़ ध्यान ले करके चले ना कि सेकेंड इनिंग्स में थोड़ा बिकेड ज्यादा गिरता है भाई तो मेरे हर विडियो में गीववे रहता है तो उसमें पाटिसीपेशन के लिए आपको क्या करना है वह बताता हूं सबसे पहले चैनल को सबस्क्राइब विडियो को लाइप और बताना है दो कोश्यों पूछूंगा वाले हैं उसका नाम लिखे सबसे ज़्यादा विकेट कौन न बात करूं तो यह दोनों के बीच में अभी तक मुकाबला खेला जा चुका है 20 और यहां पर 11 मुकाबला इंग्लाइंड ओमेंड की टीम जिती है ठीए चलो आगे बात करते हैं दोस्तों यहां पे 60% जितने के चांस आज इंग्लाइंड के हैं बिकाज अभी दोनों के दोनों मुकाबला टीम इंग्लाइंड ओमेंड की टीम जित करके आजी है तेलीग्राम से नहीं जोएंड हो तिस वीडियो के ठीक निचे डिस्कुप्सम लिंक डाला हुआ है जल्दी जागर के जोएं कर लीजे पिकाज फाइनल तीम से लेकर के टॉस अब इनका थर प्लेंग इलेंगे तो में यह वाच्व डेनिवाट के साथ ओप्रिंग करेंगी फिर एलीस कैप्सी आएंगी हीदर नाइट जोकिस्टिंग की कैप्तर ने फ्रेया कैंप आएंगी एमी जॉन्स आएंगी चाली डीन गिप्सन आएंगी लॉन बेल सारा गलेन अब एक एक प्लेर के बारे में डीटेल चे बात करेंगे मेरे स्ट दिखाने का तरीका क्या है आपको मालूगी होगा नहीं मालूँ है मैं फिर से बता देता हूं यह बंदी का फोटो बंदी का नाम पलस इंके बैटिंग स्टाइल कैसा है साम्य वाली तीम के खिला दिस इं इंटरनेस्मनल की जितनी vari मुकाबली खेल के आ रही है ना उसमें रिसेंड वाला क्या राए हो भी अहां पर लिग दिया है आफे बार बार सारे प्लीर का ऐसे में बताऊ का नहीं है डाइटली में बताू किसको ट्राइ कर रणा है किसको त्राइन यहां पर मेयर बहुंचर है 33 32 दोनुं मैच में अच्छा का सब्सक्राइब लेकिन बन्दी बहुत तक्रिवाली है पर्फॉर्मेंस में नो डाउट आपके टीम में होनी चाहिए और पर्फॉर्मेंस भी अच्छा आज़ा करके तरी हालाकि 18 का एबरेश यह इंका सानवालेटिंग में लेकिन ठीक्टा खेल जाती है ठीक है उसके आती है एलिस कैपसी आप इंका देख लो 28 दो मुकाला खेली ह और यहां पर दूसरे मुकाले में बॉलिंग नहीं किया है बस बैटिंग किया है और 28 अच्छा वास इंका पर्फॉर्मेंस रहता है इंपॉर्टिंट बनेंगे लेकर जाते हो नाइटस की वह ब्रंट आप इंका देखो फर्स्ट मैच में सहिताली सम पनाई ठीक नहीं मिला दूसरे मैच में गार्ण प्लस एक भी कर तो बंदी बैटिंग और बॉलिंग दोनों करके दे रही है पर्फॉर्मेंस भी पर्फॉर्मेंस करके दे सकती है न्यूजिलैंड ओमन की खिलाप कि थ्यान में आवाए ठीक है इनकी बंदी फोग तवे वाली है इस विज़ेसे मि अगर विकेट कीपर उपर बैटिंग करेंगे ना तो फिरो उनको टिंग लेकर के जहूंगा उसके दैनिल गिप्सन आप इंका देख लोगे ना पांच मैच के लिए चार विकेट निकाली है अच्छा यासा इंका बॉलिंग अटाइक राता है हलांकि एक मैचों एक तालीस इस बंदी का नाम याद कर लो यार कहीं भी खेला लो पेसर पीस पे खेला बंदी निकालती है ठीक है इंपोर्डन बॉलर नहीं स्कीम की और दो-दो-दो मैच में मिला करके चार विकेट निकाल लिए है साड़ा के लिए नाती है फर्स्ट मैच में थीन भीकेट नहीं मिला लेक ब्रेक बॉलिंग करती है और साथ मैच में थीए तर पिकेट है यार में चोंदर विकेट है इनका अच्छा आज़ा बॉलिंग अटा पगरा राता है आप इंको चाहतो तो तो ट्राइ करके जा सकते अच्छा आपको बॉलिंग करेंगी तेरा मैं 20 बिकेट है अपने टीम में आप लेके जाए नेक्स आते सारे बेंस के बलें लेंसे कोई भी खेलता है ना विच्ट में आपको बता दूँगा अगर अब तक चानल को सबस्क्राइब में निलेगा आपको आपको रोजाना वी आपको बिलता रहे भाई ठीक है अब न्यूजिलाइन के तरफ से बात करते हैं दोनों को दोनों मुकावला टीम हार करके आ रही है अब इनके प्लेंगे लिए थोड़ा देख लेते तो यहां पर सूजी बेट आएंगी फिर सौफी डिवाइन जोकिस्टीम की क्या गया था इसलिए क्यों की बन्ती परफॉर्मेंस अब उतना नहीं कर पा रही है इसी वज़े से इंको थोड़ा बैटिंग और नीचे कर दिया गया अब बात करते हैं एक एक प्लेयर का स्क्राइट्स वगरा किसको ट्राइक करना आपके लिए बेनेफिट का काम रहा किसको ड्रॉप बहुत अगड़ी वाले स्टाइट्स है और तर्फॉर्मेंस नहीं कर पा रही है हाला कि दोनों मैचे फ्लॉपी रही है बॉलिंग तो करती है एक आदो बर डालती है उससे ज्यादा नहीं कर आती है और सबसी इंपॉर्टन बॉलर है आप समझी रहे हो देखी के बता चल र सब्सक्राइब तो मतलब फर्स्ट मैचे तो कुछ खास नहीं कर पाई लेकिन सेकेंड मैच में अच्छा पर्फॉर्मेंस की है ट्राइ करना वाई उसके ब्रूख है लिडे आप इंका देख लो पर्फॉर्मेंस उतना कुछ खास आपको नहीं दिखने को बिलेगा 17 का मजने में आपको असानी डाइए ठीक है तुरह दियान है लेकिन कुछ खास नहीं बनेंगी निशाद है इनका बैटिंग कर दिया गया है कुछ खास नहीं करेंगी ली तहा हूँ या को बॉलिंग से हर्मेशा पर्फॉर्मेंस करता हो लिखी नहीं पंद्रह मैंचों तेरह प्रफॉर्मेंस के प्लेयर अगर इनमें से कोई खेलती है जैसे के फर्स्ट मैंच में खेली थी क्या बोलते हैं एडन कार्सन एक निकाली है ताहीं कुछ खास इंका प्रफॉर्मेंस उतना नहीं रहता है चैनल सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक नहीं किये हो थो ठीक है अब डिसकस कर लेता है किसको किसको ट्राइब करना चाहिए अपने टीक में ठीक है यहां पर देखते हैं विगए जोंस कोई खास प्लेयर बनने वाले नहीं है बेसी तो खेलेंगी रही इसावलिके ब परफॉर्मेंस नहीं कर पारेंगे लेकिन बंदी बहुत अगरी वाली है ठीक है तो थ्यान रेकरेंगे बागी जो हमारी टीम बन रही है वो इस एक और इंप को देखने को मिलने वाली है गरेंगे लीता हो और मैंने शॉफ इस रसोन को रक्षा है नाटस के ब्रेंट व्रेंट इवाइन अमेलिय के चाले इंप्वाइब रखा है डन्योवैट सुजी बेट्स में बोच और आमिल जोंस को ने रखा है मैं फाइनल टीव में वाइस कैटन एमेले अगैर को देदू जो कि मैं कर सकता हूं भाई या फिर में वाइस कैटन देने वाइस नहीं रहा है जो भी चैसे करूंगा मैं टेली रहा बता दूंगा डिस्क्रिप्शन में लिंक है जल्दी जागर के जोइन कर लिजे और हां कि दूस्तों जाए हिंट